सिर्फ एक आलू से पाँच मिनट में मैं ये रेसिपी बना के तैयार कर दूंगी। आपके लिए मैं आज ये रेसिपी लेके आई हूँ। सिर्फ पाँच मिनट में आलू से मैं ये रेसिपी बना के तैयार करूँगी और इसे हम बच्चों के लंच में और ब्रेकफास्ट में भी दे सकते हैं। कोई गेस्ट आए तो उन्हें भी हम ये सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा ईजी और डिलीशियस रेसिपी है। सो, आपको ये ज़रूर ट्राई करना चाहिए एक बार। बिलीव में आपको ये बहुत पसंद आएगा। सो लेट्स गेट स्टार्ट. ये देखिए मैंने आलू मैश कर लिया है। ये मैंने फ़िलहाल दो आलू लिया है, लेकिन मैं एक ही यूज़ करूँगी। मैं इसमें कॉर्नफ्लावर डाल रही हूँ, दो चम्मच कॉर्नफ्लावर डाल रही हूँ मैं इसमें। याद रखिएगा दो आलू को मैंने उबाला है, बट मैं एक ही आलू का बनाऊँगी, एक आलू का मैं रख दूँगी। मैंने कॉर्नफ्लावर दो चम्मच ऐड कर लिया है। अब मैं इसमें नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर रही हूँ। आप याद रखिएगा आपको इस टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करना है। मैं इसमें मस्टर्ड ऑयल डाल रही हूँ, आप चाहें तो दूसरा ऑयल डाल सकते हैं। हल्का सा ऑयल मैंने ऐड किया है। बिल्कुल मसाला हमें नहीं डालना है, आपको कोई भी मसाला डालने की ज़रूरत नहीं है। अब इसे मैं अच्छी तरीके से गूंथ लूँगी। जैसे हम आटे को गूंथते हैं उसी तरीके से हमें इसे गूंदना है। बिल्कुल भी लम्स नहीं आना चाहिए, याद रखिएगा इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं आना चाहिए। अब इसे मैं अच्छी तरीके से गूंद लूँगी, गूंद के इसका डो तैयार कर लूँगी। जैसे हम आटे को गूंदते हैं, गेहूं के आटे को, वैसे ही हम इसको भी गूंद लेंगे अच्छी तरीके से। अगर आलू आपका गीला हो तो आप कॉर्नफ्लावर और डाल सकते हैं, और आपके पास कॉर्नफ्लावर ना हो तो आप चावल का आटा भी डाल सकते हैं। ये देखिए मैंने उसको अच्छी तरीके से गूंद रही हूँ मैं। अब मैं इसको गूंद के, ये देखिए मैं एयर टाइट पॉली बैग लिया है मैंने दो, उसमें एक आलू का मैं एक में डालूंगी, दूसरे आलू का दूसरे में। ये देखिए अब मैं इसको अच्छी तरीके से इसका डो बना लूँगी और एयर टाइट पॉली बैग में मैं इसको डाल दूँगी। इसका डो बना के मैं इसके अच्छे बड़े बड़े बॉल्स बनाएंगे हम, बॉल्स बना के हम इसमें डाल देंगे। डाल के देखिए मैं क्या करती हूँ, ये मैंने बॉल्स बना लिया। अब मैं इस बॉल्स को डाल दूँगी पॉली बैग में। अब मैं इसको बंद कर दूँगी पॉली बैग को। अब मैं इसको बेल लूँगी अच्छी तरीके से। इसको अच्छी तरीके से बेलिएगा, अगर लम्स हो तो उसको भी हम वो ठोक ठोक के हटा देंगे अगर लम्स है तो। ये देखिए मैं उसको प्रेस कर रही हूँ ज़ोर ज़ोर से ताकि लम्स जो है वो भी हट जाए, बिल्कुल भी लम्स ना हो इसलिए। वैसे मैंने अच्छी तरीके से गूंद लिया था, फिर भी थोड़ा बहुत लम्स ना हो इसलिए मैंने उसको अच्छे से प्रेस करके बेला है। और ये देखिए मैंने बेल लिया है इसे। इसी तरीके से हम दूसरा वाला भी बेल लेंगे। इसमें मैं फिर से बॉल्स डालूंगी इस पॉली बैग में, इसको भी मैं बेल के रेडी कर लूँगी। ये देखिए हो चुका है रेडी। अब ये मैं अभी फ़िलहाल एक ही बनाऊंगी और एक रख दूंगी बाद के लिए, बच्चों के लंच में देने के लिए, इसलिए मैं अभी एक ही बना के आपको दिखाना चाहती हूँ। ये देखिए अब हम इसे कट करेंगे। आप कोई सा भी शेप दे सकते हैं इसे, मैं तो इसे बिस्किट का शेप दूंगी, आप चाहें तो बर्फ़ी का शेप दे सकते हैं। आपको जो शेप देने का मन है आप दे सकते हैं, हार्ट शेप दे सकते हैं, सर्कल बना सकते हैं, जो मन में आ रहा है आप बना सकते हैं। इसको मैं काट रही हूँ पॉली बैग को साइड से हमें काट के हटाना है ताकि हम शेप दे दें इसे। और मैं बिस्किट का शेप दे रही हूँ, आप जो चाहें वो शेप दे सकते हैं, it's all depend on you.
अब देखिए ये मैंने शेप दे दिया है, निकाल भी लिया है मैंने आलू को। अब मैं गरम तेल में इसको डाल दूँगी और मैंने एक ही का, एक ही पॉली बैग का वाला मैंने कट किया है और दूसरा पॉली बैग मैं रख दूँगी दूसरे टाइम के लिए। ये देखिए मैं इसको रख दूँगी और उसको बनाऊँगी। एक ही मैंने आलू यूज़ करा है इसमें, एक आलू का रख दिया है। और ये देखिए एक आलू से हम कितना बना लेंगे, कितना सारा बन जाएगा। मैंने ऑयल गर्म करने के लिए रख दिया है, अब मैं इसको डाल दूँगी। याद रखिएगा ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म होना चाहिए तभी हम डालेंगे, वरना ये चिपक जाएंगे और ख़राब हो जाएंगे। सो आप ज़्यादा गर्म ऑयल तभी हमें डालना है। ये एक एक करके मैं इसमें डाल दे रही हूँ। ये एक आलू से मैं बना रही हूँ, बहुत क्रिस्पी ऊपर से बनेगा और अंदर से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनाएंगे हम इसे। देखिए हाई फ्लेम पे मैं बना रही हूँ इसे। और जब एक साइड अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन हो जाए तभी हम पलटेंगे, स्टार्टिंग में नहीं पलटिएगा वरना ये टूटने का भी डर है और अच्छे भी नहीं बनेंगे। देखिए एक साइड से आपको दिख रहा होगा ये गोल्डन ब्राउन हो रहे हैं, एक साइड से हमें दिख रहा है ऊपर से। अब हम इसे पलट देंगे। केयरफुली पलटना है, धीरे धीरे पलटना है ताकि ये टूट ना जाए। ये देखिए मैं पलट दी हूँ। अब मैं इसको दूसरी साइड से भी पका लूँगी। ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में, एकदम गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, बहुत टेस्टी लग रहा है देखने में, इतना अच्छा लग रहा है तो खाने में कैसा लगेगा। ये देखिए रेडी हो चुका है हमारा एक आलू से ये बना हुआ snacks. ये बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्टी लगता है खाने में। बच्चों को आप टिफ़िन में, मेहमान आए तो दे सकते हैं, जब चाहे आप दे सकते हैं, खा सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। Love you so much guys, bye.